अच्छा, ये वाला क्वेश्चन करो, ये तो बहुत ही आसान है। A 225 metre long train is running at a speed of 30 kilometre per hour. How much time does it take to cross a man running at 3 kilometre per hour in the same direction? ठीक है, तो टाइम एंड स्पीड का अगर आप लोग, आ, मेरा वीडियो देखोगे, it is, it is on YouTube, ठीक है, please do watch that video also, ठीक। तो उस वीडियो में मैंने बता रखा है ट्रेन का कंसेप्ट, मैंने बता रखा है जब ट्रेन दोनों सेम डायरेक्शंस में चलती हैं या कोई भी दो objects if they are moving in the same directions, always we will subtract the speed, ठीक है, जो बड़ी स्पीड होगी उससे छोटी स्पीड हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं। If they are moving in the opposite direction we always add. इसको आप अगर आपने कभी इमेजिन किया होगा, अगर हम कभी ऑपोजिट डायरेक्शन में गुजरते हैं तो हमें स्पीड कितनी तेज़ लगती है ना, जब दो ट्रेन्स आपस में गुजरती है ऑपोजिट डायरेक्शन में एकदम जुक जुक, एकदम बहुत हमें स्पीड बहुत हाई लगती है। और जब हम सेम डायरेक्शन में होते हैं, सपोज ये भी बहुत स्पीड से है, ये भी बहुत स्पीड से, लेकिन they are on, they are in the same direction, in that case हमें क्या लगता है कि यार स्पीड कंपैरेटिवली कम है, ठीक है। अ, जैसे आपने देखा होगा कभी हम लोग ओवरटेक करते हैं तो ओवरटेक में हमें, हम, हम अराउंड 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कभी कार चलाते हैं तो, लेकिन कंपैरेटिवली हमें स्पीड बहुत कम लगती है अगर हमें दूसरी गाड़ी से ओवरटेक लेना है। लेकिन if both are in the opposite direction तो जुक कैसे गुजरती है गाड़ी आपस में, जुक, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि अगर सेम डायरेक्शन में हो तो हम स्पीड को सब्ट्रैक्ट करते हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में वी ऐड। चलो, तो ये अगर फंडा क्लियर है, इस फंडे को अगर आपने अच्छे से और देखना है तो you do watch my, uh, time speed and distance, uh, वाला वीडियो विच इज ऑन यूट्यूब, ठीक है। So that is available on YouTube also. So a 225 metre long train is running at a speed of 30 kilometre per hour, ठीक है। तो देयर इज अ ट्रेन, एक ट्रेन है, ठीक है, देयर इज अ ट्रेन, और इस ट्रेन की जो लेंथ है that is nothing but 225 metre, okay. Suppose this train is moving in this direction with a speed of, with a speed of 30 kilometre per hour, ठीक है। अच्छा, how much time does it take to cross a man? Suppose यहाँ पर एक आदमी है, ठीक है, and this man is also running at a speed of 3 kilometre per hour in the same direction, ठीक है, इसी डायरेक्शन में ये भी ज-, भाग रहा है at the speed of 3 kilometre per hour, ठीक है। तो जाहिर सी बात है स्पीड, अ, ट्रेन की ज़्यादा है तो ट्रेन तो ओवरटेक कर लेगी, ठीक है। तो कितना टाइम लगेगा ओवरटेक करने में? टाइम के लिए you need distance and you need speed, ठीक है। तो distance will be nothing but length. हम हमेशा लेंथ को हमेशा हम ऐड करते हैं, ठीक है, चाहे वो ट्रेन की लेंथ हो, चाहे वो दो प्लेटफॉर्म्स ट्रेन के साथ प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो कोई भी डायरेक्शन हो, लेंथ या डिस्टेंस हमेशा ऐड होती है। लेकिन length of a man, length of a tree, length of a pole comparatively train के नेग्लिजिबल होती है, तो हम लेंथ ऑफ अ मैन नहीं लेते, ठीक है। तो इसमें जो भी डिस्टेंस होगी that will be nothing but length of a train only. तो इस केस में distance will be how much?
Distance will be nothing but length of a train. आप कह सकते हो length of a train plus length of a man. Man की लेंथ कितनी होती है? जीरो, नेग्लिजिबल है, ठीक है। तो distance will be nothing but length of a train, that will be nothing but 225 metres, okay. और स्पीड क्या हो जाएगी? स्पीड मैंने कहा था सेम डायरेक्शन में हम लोग स्पीड को क्या करते हैं, हमेशा हमेशा सब्ट्रैक्ट करते हैं, कम हो जाती है स्पीड, सेम डायरेक्शन है, ठीक है, ध्यान रखना। सो thirty minus three, thirty minus three will going to give me twenty seven kilometre per hour. Bracket में ज़रूर लिखूंगा सेम डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन में स्पीड हमेशा सब्ट्रैक्ट होती है, ठीक है, okay, this you have to remember. अब क्योंकि मुझे टाइम पूछा गया है सेकंड्स में, स्पीड दी है किलोमीटर पर आवर में, डिस्टेंस मीटर्स में दी है, तो I have to convert speed into metre per second, ठीक है। बहुत आसान है, उसी में मैंने टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में बच्चों को बताया है कैसे यूनिट कन्वर्ट करते हैं, बड़ी यूनिट छोटी यूनिट सब बताया है। So kilometre per hour is a बड़ी unit, metre per second is a छोटी यूनिट। तो बड़े से छोटा जब हम लोग, अ, यूनिट चेंज करते हैं तो छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे definitely, and five by eighteen is that छोटा नंबर, ठीक है। सो twenty seven into five by eighteen is that छोटा नंबर, ठीक है। तो इस, अ, इसको आप नाइन से करो, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन टू ज़ा, तो ये आ जाएगा fifteen by two metre per second, ठीक है, ओके। तो स्पीड और डिस्टेंस आ चुकी है, अब हम टाइम निकाल चुके निकाल सकते हैं, ठीक है। तो टाइम निकालना इज़ वेरी इजी। टाइम कैसे निकालेंगे? Time will be is equal to, आपको पता है speed is equal to distance upon time, time will be distance upon speed. Directly distance लिख रहा हूँ, two twenty five upon speed is fifteen by two, तो फिफ्टीन अपॉन टू है वो टू ऊपर चल जाएगा, ठीक है। बच्चे मुझसे कल भी पूछे थे सर ये मल्टीप्लाई कैसे हो गया, ओके। तो टू ऊपर चले जाएगा न्यूमरेटर में, ओके, और फिफ्टीन अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी, सो फिफ्टीन टू ज़ा thirty seconds is the right answer, okay.